नमस्कार दोस्तों, आज हुए भारत और Bangladesh के बीच में दूसरे T20 मुकाबले में भारतीय टीम ने Bangladesh को आठ विकेटों से वो हरा दिया। Bangladesh की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ तिरपन रन छः विकेट के नुकसान पर बनाए थे। वहीं पर भारतीय टीम ने जवाब में एक सौ चौपन रन दो विकेट के नुकसान पर बनाकर आठ विकेटों से यह मुकाबला वो आसानी से जीत लिया। Bangladesh की टीम की तरफ से सर्वाधिक रन है वो लिटन दास ने उनतीस रन बनाए, वहीं पर नेम ने छत्तीस रन वो बनाए थे और सौम्या सरकार ने तीस रन का योगदान दिया और कप्तान महमूदुल्लाह ने तीस रन बनाए थे। और भारतीय टीम की तरफ से शानदार है वो गेंदबाजी का प्रदर्शन देखा गया, जिससे Bangladesh की टीम को एक सौ तिरपन रन के ऊपर ही रोक दिया और वहीं पर उनके छह खिलाड़ी है वो वापस पवेलियन की तरफ है वो लौट गए थे। जबकि भारतीय गेंदबाजों की अगर बात की जाती है तो युजवेंद्र चहल ने सर्वाधिक है वो दो विकेट लिए। युजवेंद्र चहल ने चार ओवर के अंदर दो विकेट लिए, वहीं पर दीपक चाहर ने एक विकेट लिया और खलील अहमद ने एक विकेट लिया। और अगर बात करते हो वाशिंगटन सुंदर है, उन्होंने भी एक विकेट है वो लिया। भारतीय टीम की तरफ से अच्छी गेंदबाजी की गई और Bangladesh को एक सौ तिरपन रनों के ऊपर ही रोक दिया। वहीं पर दूसरी पारी के अंदर भारतीय टीम ने बल्लेबाजी करते हुए शानदार तरीके से चौदह ओवर के अंदर ही एक सौ चौपन रन दो विकेट के नुकसान पर बना लिए, जिनमें सर्वाधिक भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा की तरफ से पिचासी रन बनाए गए, जो मात्र तैंतालीस गेंदों के अंदर वो बनाए गए थे। उनकी तरफ से छः चौके और छः छक्के वो लगाए गए, उनमें से एक ओवर के अंदर लगातार छः, तीन छक्के वो मारे गए, जिनमें उनकी एक हैट्रिक है। वहीं पर शिखर धवन की तरफ से इकतीस रन वो सत्ताईस बॉलों के अंदर बनाए गए और चार चौकों की मदद से। और श्रेयस अय्यर ने लास्ट में आ, आकर चौबीस रन तेरह गेंदों के अंदर बनाए और वहीं पर केएल राहुल ने वो आठ रन बनाए। तो इस प्रकार से भारतीय टीम ने आसानी से ये मुकाबला आठ विकेटों से वो जीत लिया और अब ये जो सीरीज़ है T20 की एक एक की बराबरी पर है। अगला मुकाबला नागपुर के अंदर वो खेला जाएगा। जो टीम नागपुर मुकाबला जीतेगी वही इस सीरीज को जीतेगी। अगर आपको भारतीय टीम को आप लाइक करते हो तो वीडियो को।